हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के लिए मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ। वैसे तो मैंने अपना चैनल अभी रिसेंटली स्टार्ट किया है, लेकिन मेरी वेट transformation देखकर बहुत सारे लोग मुझसे मेरी डाइट शेयर करने के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं। सो हियर इट इज़. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि मैंने लॉकडाउन के टाइम पर नियरली 45 किलोज़ वेट लूज़ किया है। वेट लूज़ करने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप है हमारी डाइट। बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि वेट लॉस करने के लिए बहुत physical exercise करनी पड़ती है, पर यह सच नहीं है। मैं भी यही मानता था, लेकिन जब मैंने वेट लॉस, वेट लूज़ करने का डिसीजन लिया और रिसर्च की, तब समझ आया कि हमारे वेट लॉस या वेट गेन में 70 टू 80% रोल है हमारी डाइट का, सिर्फ 20 टू 30% रोल है exercise का। शायद आपके लिए ये यकीन करना मुश्किल हो, पर 40 किलो से भी ज़्यादा वेट लॉस करने के बाद मैं इस बात को पूरी तरह मान गया हूँ कि balance diet is the key to maintain your good health. अपनी डाइट शेयर करने से पहले मैं एक बात ये बताना चाहता हूँ कि हम क्या खाते हैं, उसके साथ कब खाते हैं, ये बहुत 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 ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो जैसे कि मैंने अपनी 7 मॉर्निंग weight loss habits वाली वीडियो में भी आपको ऑलरेडी बता दिया है, मैं सुबह सबसे पहले उठकर अपना वेट चेक करता हूँ। इसके दो बेनिफिट्स हैं। पहले ये कि इससे पता चलता है कि पिछले दिन मेरा वेट एग्जैक्टली क्या था और मैंने क्या कंज्यूम किया, उसका मेरी बॉडी पर असर क्या हुआ, क्या मैंने वेट गेन किया है या लूज़ किया है। दूसरा ये है कि अपने वेट के अकॉर्डिंग मैं अपना, अ, डे प्लान कर पाता हूँ। अगर मैंने कुछ वेट गेन किया है तो मैं कोशिश करता हूँ कि तकरीबन 200 से 300 कैलोरीज मैं कम कंज्यूम करूँ ताकि अपना वेट स्टेबल कर पाऊँ। हालांकि मैं काफ़ी, अ, एक्टिवली वर्कआउट करता हूँ तो मेरा वेट मैनेजमेंट करने में वो फैक्टर भी काफ़ी ज़्यादा काउंट होता है। अब एक्चुअल diet plan की बात करते हैं। फर्स्ट तो मेरे दिन की शुरुआत होती है डिटॉक्स वाटर पीने के साथ। ये जो detox drinks होती हैं वो हमारे सिस्टम को क्लेंस करती है और हमारे मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने में हमारी काफ़ी हेल्प करती हैं। इंडियन detox drinks, अ, बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है और मैं अपनी टॉप फेवरेट 5 detox, अ, ड्रिंक्स पर एक पूरी वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगा, आप चेक कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, जो हमारे इंडियन हर्ब्स और स्पाइसेस होते हैं उनके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। उनको डेली अपनी डाइट में कंज्यूम करके हम काफ़ी बेनिफिट उठा सकते हैं। मैंने अपनी वीडियो में मेथी दाना, जीरा, सौंफ, अजवाइन और दालचीनी वाले डिटॉक्स वाटर्स के बारे में, अ, बताया था।
इन सब स्पाइसेस के अलग अलग बेनिफिट्स हैं जिनके बारे में मैंने अपनी वीडियो में डिटेल में बताया है। सेकंड, डिटॉक्स वाटर के साथ ही कुछ सीड्स भी हैं जो मैं कंज्यूम करता हूँ, जैसे कि मेरी न्यूट्रिशनिस्ट ने मुझे गाइड किया था। अब अगर ये आप सोच रहे हैं कि सीड्स क्यों खाने हैं, तो उसका आंसर है इनसे मिलने वाली nutritional value. Seeds are great sources of fibre, healthy monosaturated fats, polyunsaturated fats, important vitamins, minerals and antioxidants. मेरे पर्सनल फेवरेट सीड्स हैं chia seeds, pumpkin seeds, flax seeds and sunflower seeds. मैं इनको नियरली डेली कंज्यूम करता हूँ। अगर आप डायरेक्टली सीड्स कंज्यूम नहीं करना चाहते हैं तो उनको अपनी ड्रिंक्स या फूड में जैसे प्रोटीन शेक हुआ या स्मूदीज़ के साथ या ओट मील में डालकर भी खा सकते हैं। इससे आपकी ड्रिंक्स और खाना काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी बन जाएगा। मेरा फोकस आज भी टेस्ट पर काफ़ी हद तक होता है। इसके बाद मैं घर में ही अपनी बालकनी में थोड़ी देर वॉक करता हूँ, फ्रेश होता हूँ और फिर उसके बाद बारी आती है वर्कआउट की। लेकिन इससे पहले मैं लेता हूँ एक quick pre workout meal. So important है आज के लिए प्री वर्कआउट मील डिस्कस करना। सो प्री वर्कआउट मील में मैं अभी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स करता रहता हूँ और मेरी प्री वर्कआउट मील काफ़ी बदलती रहती है। करंटली मेरी current favourite pre workout meal है प्रोटीन शेक। इसके इंग्रेडिएंट्स हैं one scoop protein, one banana, half cup oats, half cup milk, half cup water, five almonds. इसको बनाना काफ़ी इजी है। सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्सर ग्राइंडर में डालना है और ब्लेंड कर देना है। मैं pre workout protein shake at least 45 minutes before my workout लेता हूँ। उसके बाद पोस्ट वर्कआउट नियरली दो टू आवर्स तक काफ़ी एनर्जी रहती है और भूख नहीं लगती। सो इन अ वे मेरा ब्रेकफास्ट अराउंड टेन ए एम ही होता है। कभी कभी जब मैं वेट्स नहीं उठा रहा होता और सिर्फ स्ट्रेचेस कर रहा होता हूँ या सिर्फ वॉक पर जा रहा होता हूँ, तब मैं अपने प्री वर्कआउट में सिर्फ एक ब्लैक कॉफ़ी लेता हूँ। बट ब्लैक कॉफ़ी एक अलग तरीके से बनाता हूँ जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप जानना चाहते हैं कि मेरी बनाई हुई black coffee normal black coffee से कैसे अलग है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट्स करके पूछिएगा। मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि ये black coffee generic black coffee से कैसे डिफरेंट है। बेसिकली इस ब्लैक कॉफ़ी में मेरा फोकस टेस्ट और वेट मेंटेनेंस पर uh, हमेशा की तरह रहता है। मैं अप्रॉक्सीमेटली 45 मिनट्स टू 1 आवर का वर्कआउट करता हूँ और ये इंश्योर करता हूँ कि वीक में एटलीस्ट 4 डेज एक्सरसाइज करूँ। वर्कआउट के बाद मैं शावर लेता हूँ और ऑफिस के लिए रेडी होता हूँ, लेकिन बिना ब्रेकफास्ट किए घर से नहीं निकलता। Point number 4, morning tea and breakfast. Friends, breakfast ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मील है हमारे दिन का। पहले मैं मोस्ट फ्रीक्वेंटली अपना ब्रेकफास्ट मिस कर देता था, पर अब मैंने रूटीन को बिल्कुल चेंज कर दिया है, जिसके हेल्प से मैं अपनी क्रेविंग्स को कंट्रोल कर पाता हूँ।
जब हम ब्रेकफास्ट नहीं करते तो जनरली ऑफिस पहुँचते ही बहुत ज़्यादा भूख लगने लगती है और फास्ट फूड पर काफ़ी ज़्यादा मन ललचाता है। अगर घर से ब्रेकफास्ट करके निकलें तो ये क्रेविंग्स काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाती हैं। आ, हम अपने काम पर ज़्यादा ध्यान भी दे सकते हैं। अल्टीमेटली हमारा कंसंट्रेशन काफ़ी बेटर हो जाता है और इसकी वजह से हमारी प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा बेटर हो जाती है और हमको इस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में काफ़ी अच्छा महसूस भी होता है। मेरे ब्रेकफास्ट में मोस्टली ऐसी चीज़ें मैं कंज्यूम करता हूँ जो काफ़ी देर तक मुझे फुल रखे, जैसे कि वेजिटेबल सैंडविच, वेजिटेबल रोल्स या फिर ओट मील या दलिया अगेन, जिसमें काफ़ी ज़्यादा वेजिटेबल्स एडेड होती हैं, लेकिन क्वांटिटी पे अभी भी मैं काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखता हूँ, क्वांटिटी ओवरबोर्ड नहीं होनी चाहिए। ब्रेकफास्ट के साथ ही मैं अपनी मॉर्निंग टी भी लेता हूँ जिसमें कोई शुगर नहीं होती है और इसमें तकरीबन दो टेबल स्पून मिल्क एडेड होता है। वर्कआउट के दिनों में मैं अप्रॉक्सीमेटली 75 टू 100 एम एल मिल्क भी ऐड कर देता हूँ अपनी कॉफ़ी में, बट मेरे ब्रेकफास्ट में और मेरी इस पर्टिकुलर कॉफ़ी में at least half an hour to forty five minutes का फ़र्क होता है। मतलब मैं आ, कुछ डिफरेंस मैं इसको कंज्यूम करता हूँ ताकि जब मैं खाना खाऊँ तो मेरे को खाने का पूरा प्रोटीन और खाने का आ, एक एक जो एक जो फुलनेस होती है वो खाने की मिले। उसके बाद ही मैं at least half an hour to forty five minutes के बाद ही अपनी कॉफ़ी या अपनी टी कंज्यूम करता हूँ, जिसके अंदर मैं ज़्यादातर अपने वर्कआउट्स के डे पर, जैसे मैंने आपको बताया कि मिल्क ऐड करके उसको कंज्यूम करता हूँ। Fifth point, mid morning snack. Around eleven eleven thirty मैं अपना मिड मॉर्निंग स्नैक लेता हूँ, जिसमें मोस्टली मैं एक फ्रूट होता है, जैसे वन फुल एप्पल या बनाना। कोशिश करके एप्पल ही प्रेफर करता हूँ बिकॉज सुबह एक बनाना मैं ऑलरेडी प्री वर्कआउट के टाइम पर कंज्यूम कर चुका होता हूँ। फिर सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ना मिस करना, वो है लंच। अब बात करते हैं लंच में क्या खाना है। तो आ, मेरा लंच मोस्टली वही होता है जो एक इंडियन घरों में जनरली बनता है, दाल, सब्ज़ी, रोटी। मेरी दाल और सब्ज़ी में काफ़ी कम ऑयल होता है और रोटी गेहूं की बजाय बाजरा, रागी, ज्वार में से कोई एक कॉम्बिनेशन की बनती है। ज़्यादा फाइबर और ग्लूटेन फ्री होने की वजह से ये रोटी वेट लॉस में स्पेशली रिकमेंडेड की जाती है। इसके साथ ही मैं हमेशा एक बोल सैलड लेता हूँ जिसमें खीरा, टमाटर, प्याज और चकुंदर होता है। मैं लेटस और कैरेट्स भी पसंद करता हूँ, तो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग और सीज़न के अकॉर्डिंग अपना सैलड बना सकते हैं। एक बोल कर्ड भी खा सकते हैं स्पेशली समर्स में, बट जिस दिन मैं ब्रेकफास्ट में मिल्क वाली कॉफ़ी ले लेता हूँ उस दिन मैं कर्ड कंज्यूम नहीं करता। बेसिकली एक थियोरी है जहाँ पर मैं डेयरी प्रोडक्ट्स को 200 ml तक रेस्ट्रिक्ट करता हूँ इन अ पर्टिकुलर डे, और मैं दो टाइम से ज़्यादा डेयरी को कंज्यूम नहीं करता। सो, अगर मैंने फर्स्ट टू मील्स में ही डेयरी कंज्यूम कर ली तो फिर मैं उसके बाद डेयरी नहीं कंज्यूम करता। सेवेंथ है इवनिंग स्नैक्स। अगर आपने अपने न्यूट्रिशनिस्ट को कंसल्ट किया या वेट लॉस एक्सपर्ट्स की कोई वीडियोस देखी है तो आप जानते होंगे कि इवनिंग स्नैक पूरे दिन दिन की मील का काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। ऐसा इसलिए क्योंकि डिनर हमारी सबसे लाइट होनी चाहिए, लेकिन अगर हम इवनिंग स्नैक मिस करते हैं तो रात को ज़्यादा भूख लगने के चांसेस हो जाते हैं, जिसकी वजह से ऐसा कभी-कभी हम ओवर ईट करते हैं, जो वेट गेन का एक मेजर रीज़न हो सकता है। मैं इवनिंग में अराउंड चार पाँच बजे ब्लैक कॉफ़ी पीता हूँ और साथ में कुछ ना कुछ ज़रूर खाता हूँ, जैसे रोस्टेड मखाना या फिर ड्राई फ्रूट्स, जैसे भीगे हुए बादाम, अखरोट। ये ज़रूर इंश्योर करें कि ड्राई फ्रूट्स मॉडरेशन में कंज्यूम किए जाएं। कभी-कभी मैं ब्लैक कॉफ़ी स्किप भी कर देता हूँ और उसकी जगह पे मैं कोकोनट वाटर कंज्यूम कर लेता हूँ। अब आ जाते हैं डिनर पर। डिनर में मैं एक बोल ब्राउन राइस या दो रागी रोटीज़, पनीर की सब्ज़ी या कोई भी सीजनल वेजिटेबल्स के साथ लेता हूँ। First two months of my weight loss मैंने पनीर, अरबी और आलू कंज्यूम बिल्कुल नहीं किया था। साथ में सैलड भी खाता हूँ। मैं आपसे एक ट्रिक शेयर करना चाहता हूँ जो मुझे काफ़ी हेल्पफुल लगती है। ये ट्रिक ये है कि खाने से पहले सैलड खा लीजिए। इससे ये होता है कि हमारी भूख शांत हो जाती है और हम ओवर ईटिंग नहीं करते। बट ये इंश्योर कीजिएगा कि सैलड बहुत ज़्यादा भर भर के ना खाएं, एक क्वार्टर प्लेट जितना ही सैलड कंज्यूम करना है। इसके बाद मैं कंज्यूम करता हूँ रात को सोने से पहले एक नाइट ड्रिंक, जो कभी-कभी जीरा वाटर होता है या अजवाइन वाटर होता है, लूक वार्म होता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए, ये काफ़ी रिलैक्सिंग होता है और डिनर के बाद होने वाली क्रेविंग्स को भी ख़त्म कर देता है। उसके बाद भी भूख लगे तो कभी आप जैस्मिन टी ले सकते हैं या green tea ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये है मेरा diet plan. यही diet plan मैं तब फॉलो करता था जब मैं वेट लॉस कर रहा था और अब भी जब मैं अपना वेट मेंटेन कर रहा हूँ। वेट लॉस के टाइम पर फ़र्क सिर्फ इतना था कि मैंने ये इंश्योर किया था कि मेरी कैलोरीज डेफिसिट में कंज्यूम हो रही हों। इसके अलावा जो वेट लॉस ट्राई कर रहे हैं वो जानते होंगे कि कभी-कभी वेट एक स्टेज पर आकर रुक जाता है और फर्दर कम नहीं होता, स्टैग्नेंसी आ जाती है वेट लॉस में। आ, मैंने भी ये स्टेजेस फेस किए हैं और इनको ओवरकम करने के लिए मैंने कुछ प्लेटो ब्रेकर डाइट्स को फॉलो किया है। अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए। बट स्पेसिफिकली एक डिस्क्लेमर है कि प्लेटो ब्रेकर जनरली एक डॉक्टर या एक न्यूट्रिशनिस्ट से लिए जाते हैं, पर मैं इसके बारे में भी आपको ज़रूर बताऊंगा। बट आप इसको बहुत ज़्यादा ऑफन ट्राई ना कीजिए, ये एक रिकमेंडेशन ज़रूर है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो do not forget to like, share and comment. अगर अभी तक आपने मेरी वीडियो या मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको सारी नोटिफिकेशंस टाइम एंड अगेन मिलें। Thank you, शुक्रिया, take care and bye now.